अस्सलाम वालेकुम फ्रेंड्स, आज मैं शेयर कर रही हूँ आप लोगों के साथ PAZZTA Cheese Macaroni। ये बहुत ही ईज़िली घर पर आप इसे बना सकते हैं, बिल्कुल मार्केट जैसा। तो बस इसे बनाने के लिए मैंने यहाँ पर रख दिया था कढ़ाई। कढ़ाई में डाल देंगे हम डेढ़ से दो गिलास पानी। जिस हिसाब से आपको अपने पास्ते की कंसिस्टेंसी चाहिए उस हिसाब से आप इसमें पानी ऐड कर दें, लेकिन डेढ़ गिलास पानी बिल्कुल परफेक्ट मेज़रमेंट था। और यहाँ पर पानी जैसे ही गर्म हो जाएगा, इस पैक के अंदर होता है टेस्ट मेकर। तो मैंने यहाँ पर टेस्ट मेकर इसमें ऐड कर दिया है। दो पैकेट था तो मैंने दोनों पैकेट इसमें ऐड कर दिए हैं और इसे मिक्स करते रहना है चम्मच से, वरना इसमें लम्स पड़ने लगते हैं। ये बिल्कुल लम्स फ्री होना चाहिए, वरना आपका वाइट सॉस पास्ता बिल्कुल भी देखने में अच्छा नहीं लगेगा। तो इसलिए हमें इसे चलाते रहना है और इसमें उबाल आने का वेट करना है। लो फ्लेम पर हमें इसे उबाल लाने तक वेट करना है और बीच-बीच में इस तरह से इसे चलाते रहना है। आप चाहें तो इस चीज़ी पास्ता में अलग से भी कुछ चीज़ें ऐड कर सकते हैं, जैसे black pepper powder, chilli flakes, oregano, mayonnaise या चीज़ स्लाइसेस। तो आपको जो भी पसंद हो आप इसमें ऐड कर सकते हैं, लेकिन मैं इसमें ज़्यादा कुछ ऐड नहीं कर रही हूँ, आज मुझे ऐसे ही बनाना था। तो बस ये देखिए यहाँ पर उबाल आ गया है। अब इसमें हम ऐड कर देंगे माइक्रोनी। माइक्रोनी को मैंने इसमें ऐड करने के बाद फ्लेम को बिल्कुल लो कर दिया था और लो फ्लेम पर ही इसे हमें ढककर पाँच मिनट तक कुक करना है, जिससे कि माइक्रोनी बिल्कुल सॉफ्ट हो जाए। सॉफ्ट होने तक हमें वेट करना है और इसके बाद इसमें हम ऐड करेंगे कुछ स्पाइसेस जो मैंने अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग ऐड किया है। आपको जो भी पसंद हो आप ऐड कर सकते हैं। तो बस ये देखिए यहाँ पर पाँच मिनट हो गए थे, माइक्रोनी बिल्कुल सॉफ्ट हो गई है। तो अब इसमें हम ऐड कर देंगे थोड़ा सा स्पाइसी बनाने के लिए चिली फ्लेक्स और ऑरेगेनो। थोड़ा थोड़ा सा दोनों चीज़ को ऐड कर दिया है और अच्छे से मिक्स कर लिया है। आप देख सकते हैं पास्ता की कंसिस्टेंसी बिल्कुल परफेक्ट है और ये बहुत ही चीज़ी और यम्मी सा दिख रहा है। आप चाहें तो इसी पॉइंट पर चीज़ की स्लाइस या मोज़रेला चीज़ ऐड कर सकते हैं, लेकिन मैंने सिर्फ यहाँ पर चिली फ्लेक्स और ऑरेगेनो डाला था। यकीन मानिए इतना यम्मी सा टेस्टी, बिल्कुल बाहर जैसे हम खाते हैं रेस्टोरेंट वगैरह में, वैसे ही ये वाइट सॉस पास्ता बनकर तैयार हो गया था। विदाउट चीज़ भी इतना टेस्टी और डिलीशियस था। बस आप लोग बनाकर ज़रूर ट्राई करिएगा। और ये देखिए मैंने लो फ्लेम पर इसे अच्छे से मिक्स कर लिया है और आप देख सकते हैं माशाल्लाह कितना यम्मी सा डिलीशियस हमारा वाइट सॉस पास्ता बनकर तैयार है। तो अगर आप इस तरह से घर पे बना लेंगे तो बाहर से लाने की ज़रूरत भी नहीं है और बहुत ही झटपट बनकर तैयार हो जाता है। बस पाँच दस मिनट लगते हैं इसे बनाने में। I hope आज की रेसिपी आप लोगों को पसंद आई होगी। अगर चैनल पर पहली बार है तो चैनल को सब्सक्राइब किए बिना मत जाइएगा। बेल आइकन को ज़रूर से प्रेस कर दीजिएगा ताकि मेरी आने वाली नेक्स्ट रेसिपी का नोटिफिकेशन सबसे पहले आपके पास पहुंचे। तो वीडियो को लाइक, शेयर और चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। Thanks for watching my video. अल्लाह हाफिज़।